हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है वो CUET को लेकर है। CUET नोटिफिकेशन आ गया है। CUET के सिलेबस में, एग्जाम पैटर्न में चेंजेस हुआ है और उसको लेके आप में से कई लोग बहुत पैनिक हो रहे हैं। सबसे पहले मैं बता दूं कि सेशन को बहुत ध्यान से सुनिए, पैनिक होने की जरूरत नहीं है, अंडरस्टैंडिंग की जरूरत है। नो डाउट कि CUET ने अपने सिलेबस में चेंजेस किया है, पर किस तरह का चेंजेस किया है, आपको क्या एक्शन लेना है और अगले टू एंड हाफ मंथ्स लगभग मान के चलिए, लगभग टू एंड हाफ मंथ्स है हमारे पास, क्योंकि इलेवेंथ मार्च से लेके ट्वेंटी एट मार्च के बीच में एग्जाम होने वाला है, तो हो सकता है मिड ऑफ मार्च या उसके एंड में हो। तो टू एंड हाफ मंथ्स में ऐसा क्या करें कि जो नया सिलेबस है वो भी आप कवर कर पाए, जो कॉमन सिलेबस है जो आप ऑलरेडी कर चुके हैं उसको कैसे करना है, number of questions, question solving approach, techniques, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनको लेके आप में से कई लोग पैनिक हैं। बिल्कुल बंद कर दीजिए, पैनिक होने की जरूरत नहीं है। impetus gurukul आपके साथ हमेशा है, आपके सपोर्ट में है। और किस तरह से impetus gurukul CUET में आपको हेल्प करेगा वो बताता हूं। और जो सिलेबस में चेंज किया गया है उस सिलेबस का NIMCET के साथ किस तरह से इन्वॉल्वमेंट है वो भी बताता हूं। और आप में से कई बच्चे ऐसे हैं जो बाई चांस NIMCET एलिजिबल नहीं है, जो केवल CUET को टारगेट कर रहे थे, वो भी काफी पैनिक हो रहे हैं, उनको भी पैनिक होने की जरूरत नहीं है। अभी भी आपके पास टू एंड हाफ मंथ्स है। तो impetus gurukul दो चीजें स्टार्ट कर रहा है इमीडिएटली। नंबर वन, एक CUET के लिए स्पेशल Crash Course होगा और एक CUET के लिए स्पेशल Test Series. अगर आपको लगता है कि आप पूरा सिलेबस अच्छे से खुद हैंडल कर सकते हैं और कवर कर लिया, तो ये CUET स्पेशल Test Series आपको हेल्प करेगी, जिसमें 20 मॉक होंगे जिनको पूरा प्लान्ड आपको दिखेगा ऐप पर। और यदि आपको सिलेबस, जो नया सिलेबस ऐड हुआ है, प्लस आपको क्वेश्चन सॉल्विंग प्रॉब्लम में दिक्कत जाती है, आपकी अप्रोच नहीं है, टॉपिक अच्छे से कवर नहीं हुए हैं और इतने कम समय में कैसे हो, तो फिर CUET Crash Course आपको हेल्प करेगा, जिसमें आपको लाइव क्लासेस, क्योंकि टाइम कम है तो लाइव रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी, टेस्ट पेपर्स मिलेंगे, Crash Course में टेस्ट पेपर इंक्लूड होंगे। आपको वीकली एक स्पेशल सेशन मिलेगा जिससे CUET को लेके जो भी क्वेश्चंस आ रहे हैं वो आपकी हैंडल किया जाएगा, फॉर्म फिलिंग से रिलेटेड, कॉलेज से रिलेटेड, यानी CUET से रिलेटेड जो जो प्रॉब्लम्स आप लोग फेस कर रहे हैं या करते हैं वो सारी चीजें आपको इस बैच में सपोर्ट करेंगी। और ये जो Crash Course होगा या Test Series, ये टिल CUET एग्जाम तक रहेगा। अब क्या चेंजेस हैं सिलेबस की, पहले वो बात करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो CUET के दो सेक्शन थे, पार्ट ए और पार्ट बी। CUET ने अच्छा करा, पार्ट ए हटा दिया, अब बचा है केवल पार्ट बी। पार्ट बी का मतलब हुआ कि केवल सिलेबस रिलेटेड क्वेश्चंस ही अब आपको आने हैं। तो अगर आपका टारगेट मान लीजिए एमसीए करना है, या एमसीए अकेला नहीं है, उसमें computer information, IT, technology, MSc वगैरह इन सबका कॉमन सिलेबस है। तो आप सबसे पहले हम समझें कि सिलेबस को थ्री पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। एक है एलआर सेक्शन, एक है मैथमेटिकल सेक्शन और एक है कंप्यूटर सेक्शन। जो इंटायरली चेंज किया गया है वो किया गया है कंप्यूटर सेक्शन को। बाकी मैथ्स और एलआर का सेक्शन जो है वो सिमिलर है, बल्कि थोड़ा सा रिड्यूस कर दिया है। यानी एलआर पोर्शन वही है जो NIMCET में आता है, थोड़ा रिड्यूस है। मैथ्स सेक्शन वही है जो NIMCET में आता है, थोड़ा रिड्यूस कर दिया। रिड्यूस कर दिया इन द सेंस कि उसको थोड़ा सा कम कर दिया, और वो कम कर दिया तो जैसे ट्रिग्नोमेट्री को हटा दिया, वेक्टर भी नहीं है, कॉम्प्लेक्स नंबर भी नहीं है, बाइनोमियल थ्योरम भी नहीं है, थ्री डी भी नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एलआर और मैथ्स में आप उतनी प्रॉब्लम फेस नहीं करेंगे अगर आप NIMCET की तैयारी कर रहे हैं, या आप अभी तक पुराने सिलेबस के हिसाब से भी तैयारी कर रहे थे, तो ये दो सेक्शन तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अब रहा सवाल तीसरा सेक्शन, जिसमें ऑपरेटिंग सिस्टम, कंप्यूटर मैनेजमेंट या डेटा स्ट्रक्चर ये बढ़ा दिया है। और कंप्यूटर वाला सिलेबस इंटायरली, ध्यान रखिएगा, कंप्यूटर वाला सिलेबस इंटायरली NIMCET से अलग है। यानी NIMCET में जो कंप्यूटर के क्वेश्चंस आते हैं और जो सिलेबस है वो, और NIMCET का कंप्यूटर सिलेबस और जो CUET का कंप्यूटर सिलेबस है वो इंटायरली डिफरेंट है। तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो है कंप्यूटर पोर्शन को कैसे अटेम्प्ट किया जाए। अब मैंने आपको जैसे बोला कि तीन पार्ट हैं एक तरह से सोच लीजिए, एक है एलआर, एक है मैथ्स और एक है कंप्यूटर पोर्शन। तो अब मैथ्स और एलआर को अगर हम देखें और तीन पार्ट को अगर हम देखें तो इक्वल डिवाइड करें तो ऐसा मान सकते हैं, क्योंकि टोटल 75 क्वेश्चन आएंगे, 25, 25, 25 क्वेश्चन ईच सेक्शन के हो सकते हैं, बट प्लस माइनस भी हो सकता है। हो सकता है एलआर को 20 कर दें, मैथ्स को 25 ही रखें और कंप्यूटर को 30 कर दें। हो सकता है मैथ्स और एलआर दोनों को 30 30 कर दें, एलआर, ये थोड़ा बहुत प्लस माइनस हो सकता है। पर इन ऑल अगर मैं देखूं तो जो मुझे लगता है वो ये लगता है कि लगभग इक्वली आसपास ही होगा, प्लस माइनस हो सकता है क्योंकि वो स्पेसिफिक नहीं है। तो अब ये कंप्यूटर के सिलेबस को कैसे पढ़ेंगे? तो जो CUET Crash Course है इसमें आपको कंप्यूटर के सिलेबस की लाइव क्लासेस मिलेंगी, मैथ्स के सिलेबस की भी लाइव क्लासेस मिलेंगी, बट मैथ्स और एलआर का सिलेबस बहुत है, टाइम कम है, और ऐसा भी हो सकता है कि आपको कुछ टॉपिक ऑलरेडी आते हो या हो सकता है कुछ नहीं आते हो। एक हो सकता है एक बच्चा चाहता हो कि सर वो अलजेब्रा में क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं आता, एक बोलता है क्वाड्रेटिक आता है, प्रोग्रेशन नहीं आता, एक बोलता है कि सर प्रोबेबिलिटी आता है, परमुटेशन आता है, पर सेट थ्योरी पे कमांड नहीं है, या सपोज टू डी पे कमांड नहीं है। तो इसलिए इसके कॉम्बिनेशन को ऐसा बनाया गया है कि जो मैथ्स वाला पोर्शन है, जो एलआर वाला पोर्शन है, वो लाइव क्लासेस के साथ साथ आपको रिकॉर्डेड पोर्शन दिया जाए, जिससे आप कम समय में पढ़ पाए।
और कंप्यूटर की आपकी क्लासेस हो जाएंगी स्टार्ट। सेकेंड ऑफ जनवरी से ये बैच स्टार्ट होगा और ये टिल एग्जाम तक चलेगा, जिसके अंदर 20 मॉक पेपर इंक्लूड होंगे, जो वीक में दो पेपर रखे हुए हैं और आगे डिपेंड करता है डेट आने के बाद किस ढंग से चेंज करना है। तो 20 मॉक पेपर्स होंगे और 2 एक्चुअल पेपर होंगे, यानी हमारे पास दिन लगभग है, अगर ढाई महीने मान लें तो 75, और इन 75 में आप सोच लीजिए 22 पेपर तो हम लोग अभी आपको मिनिमम दे रहे हैं, हो सकता है इसके ज्यादा हो जाए पर इससे कम नहीं होंगे। तो अब CUET से रिलेटेड जो भी आपकी परेशानी है, जो भी आपकी पैनिकनेस है, वो खत्म करिए, फोकस होके पढ़िए। फॉर्म कैसे फिल करना है, किस तरह से करना है, वो भी इसमें आपको स्पेशल सेशन के थ्रू बताया जाएगा। इंटायरली ये जो है वो आप impetus gurukul ऐप के साथ जुड़ जाएंगे तो आप एक फोकस होकर पढ़ाई करेंगे अपनी, आप कहीं पे भी डिस्टर्ब नहीं होंगे। कैसे आपको कंप्यूटर पोर्शन को कवर करना है, मान लीजिए आपका बीसीए बैकग्राउंड है या बीएससी कंप्यूटर, तो हो सकता है आपको कंप्यूटर पोर्शन में उतनी दिक्कत ना आए, पर मैथ्स में आ रही हो, हो सकता है, या हो सकता है एलआर में आ रही हो। किसी भी तीनों सेक्शन में अगर आप किसी एक सेक्शन में प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं या दो में कर रहे हैं या तीनों में भी कर रहे हैं, तो ये Crash Course आपको हर तरह से हेल्प करने वाला है, ध्यान रखिए। और यदि आपको तीनों सेक्शन बहुत अच्छे से क्लियर है और आपको लगता है कि केवल Test paper देके काम हो जाएगा, तो आप फिर इसकी Test Series भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको ये 22 मॉक पेपर्स मिलेंगे, 20 पेपर्स प्लस 2 एक्चुअल पेपर्स मिलेंगे और इनके प्रिंटेड सॉल्यूशन होंगे, जिसको आप एनालाइज करके अपने आप को डेवलप कर सकते हैं। तो बिल्कुल पैनिक मत होइए, देर मत करिए, ऑलरेडी हमारे पास टाइम कम है और इस बैच को आप इमीडिएटली ज्वाइन करके क्लासेस अटेंड करना चालू करें। क्लासेस किस ढंग से होंगी, रेगुलर क्या टाइमिंग होंगे, वो सारी चीजें मैं ऐप पे बताऊंगा। पर हम लोग टाइमिंग नॉर्मली ऐसा रखते हैं जिससे अगर आप मान लीजिए फ्रेशर स्टूडेंट हैं, फाइनली अपेयरिंग स्टूडेंट है, तो भी आपको कॉलेज को लेके प्रॉब्लम नहीं जाएगी। किसी कारण से अगर कोई लाइव क्लास छूटती है तो उसे आप बाद में रिकॉर्डेड फॉर्म में भी देख सकते हैं। पर हाँ, ये जरूर कहूंगा कि पर डे मान के चलिए एटलीस्ट 1 और इवन 2 और कभी-कभी 3 क्लासेस भी होंगी, क्योंकि टाइम 75 डेज है और इस 75 डेज को कैसे आप स्मार्टली यूज कर पाए, ये चीज आप इम्पीटस के साथ सीखेंगे। कम समय में भी हम अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं, वह शर्त है कि हमें स्मार्ट स्टडी करने की जरूरत है। अब जरूरत इस बात की है कि आप इस ढंग से पढ़ें कि आपके क्वेश्चंस आपको अंडरस्टैंड हो, आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाए। बहुत डिटेल में नहीं जाना है, पर बेस को बहुत अच्छे से कवर करना है और बेस कैसे कवर करना है, कैसे क्वेश्चन को पिक करना सीखना है, कैसे क्वेश्चन को आप अंडरस्टैंड कर पाएंगे, सारी चीजें इस कोर्स के थ्रू आप सीख पाएंगे। तो मैं आप सबको बोलूंगा कि आप तैयार हो जाइए। अगर आपको CUET दे रहे हैं और आपको लगता है कि CUET दे के मैं अच्छी रैंक या अच्छा कॉलेज अचीव करूं, तो ये Crash Course आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा। Thank you and all the best.